महाभारत युद्ध की मार्गशीर्षा महीने में शुरुआत हुई थी और उस दिन चंद्र कृतिका नक्षत्र में थे। ये युद्ध जैसा हम जानते हैं 18 दिन चला था। तो कृतिका नक्षत्र से 18वां जो नक्षत्र पड़ता है वो उत्तराषाढ़ नक्षत्र पड़ता है। और ऐसा बताया गया है महाभारत में कि जो श्रवण नक्षत्र वाला जो दिन है, 19वें दिन श्रवण नक्षत्र उत्तराषाढ़ नक्षत्र का अगला नक्षत्र होता है। तो 19वें दिन दुर्योधन का भी भीम ने वध कर दिया था। तो ये तो हमारा इतिहास के बारे में हो गया कि कृतिका नक्षत्र आ रहा है और उत्तराषाढ़ नक्षत्र आ रहा है, श्रवण नक्षत्र के बारे में इसमें चर्चा है ऑलरेडी। तो अठारहवें दिन तो युद्ध कौरव हार गए थे और 19वें दिन दुर्योधन का वध हो गया था। अब जो करंट की जो स्थिति बनी हुई है वो भी कुछ इसी तरह की बनी हुई है कि राहु जो है वो अभी कृतिका नक्षत्र में चल रहे हैं, जो कि सूर्य का नक्षत्र होता है। कृतिका नक्षत्र युद्ध बताता है, वॉर बताता है, और कृतिका नक्षत्र काट छाट करने वाला और लोगों की मृत्यु कराने वाला, लोगों की जान लेने वाला भी होता है। राहु यहाँ पे बैठे हुए बहुत घातक सिद्ध हो रहे हैं। इसके साथ ही मंगल भी जो है वो सूर्य के दूसरे नक्षत्र उत्तराषाढ़ में अभी गोचर कर रहे हैं। और जैसे कि हमने महाभारत के उसमें भी जाना कि उत्तराषाढ़ नक्षत्र में महाभारत का जो युद्ध है वो खत्म हुआ था, मतलब इन सारे नक्षत्रों के समय युद्ध चल रहा था। तो मंगल ग्रह वैसे भी युद्ध के कारक होते हैं, ये प्लानिटरी कैबिनेट में कमांडर इन चीफ माने जाते हैं, ये सिपह सालार जिनको बोल सकते हैं। तो मंगल उत्तराषाढ़ में बैठ करके और भी घातक हो जाते हैं। सूर्य का नक्षत्र है, ईगो लाते हैं, और राहु भी बहुत ईगो बताता है, और ये दोनों ही सूर्य के नक्षत्र में बैठ के ईगो बता रहे हैं और युद्धों की थीम है इन दोनों नक्षत्रों की। इसके साथ ही शनि भी जो है वो मंगल के नक्षत्र में धनिष्ठा में बैठे हुए हैं, इस समय गोचर कर रहे हैं, और बुध जो है वो श्रवण नक्षत्र में है। तो सारे यही लगभग वही नक्षत्र फिर से इस समय पे इनमें ग्रह गोचर कर रहे हैं जो महाभारत के समय में हुए थे, जिन जो गोचर चल रहे थे। और it is important to note कि 27 फरवरी को बहुत ही जल्दी मंगल जो है वो मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं। मकर राशि मंगल की उच्च की राशि होती है, जहाँ पे वे बहुत ही पावरफुल और उग्र हो जाते हैं। और पर इसके साथ ही वहाँ पे मंगल के तीन घोर शत्रु उन्हें मिल रहे हैं। एक बुध हैं जो श्रवण नक्षत्र में बैठे हुए हैं। श्रवण नक्षत्र बताता है कि भूमि को आप कैसे ओन करें। भूमि के की थीम आती है श्रवण नक्षत्र में। वामन अवतार ने जब बाली का वध किया था तो वो भी इसी नक्षत्र में हुआ था। तो कहीं ना कहीं ये ये भी बता रहा है कि वॉर का एक थीम है। और इसके साथ ही मंगल के दूसरे भी दो शत्रु यहाँ पे बैठे हुए हैं, शनि और राहु का एस्पेक्ट आ रहा है यहाँ पे। तो मंगल उच्च का होकर के भी अपने शत्रुओं से घिरा हुआ है और युद्ध का बहुत थीम चल रहा है यहाँ पे, बहुत गेम हो रहा है। तो ये सब कुछ देख करके लग रहा है कि अभी समय बिल्कुल ठीक नहीं है। इसके साथ ही चंद्र भी जो है वो शुक्रवार से लेकर शनिवार, मिड फ्राइडे से मिड सैटरडे तक के, बल्कि सैटरडे शाम तक के, शनिवार की शाम, शुक्रवार शनिवार को मूल नक्षत्र में रहेंगे, जो निरति देवी का नक्षत्र होता है, केतु का नक्षत्र है और ये बहुत घातक होता है, लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन लाता है। पिछली बार हमने इस इस मूल नक्षत्र के डिस्ट्रक्शन को तब देखा था जब हम जब गुरु बृहस्पति और केतु इस नक्षत्र से 2020 में गोचर कर रहे थे, तभी कोरोना वायरस की शुरुआत हुई थी। तो और उसका जो परिणाम है वो हम सब अभी तक भोग रहे हैं, दो तीन साल हो चुके हैं उस चीज़ को। तो ये इतना घातक नक्षत्र है और चंद्र इस पर से गोचर करने वाले हैं शुक्रवार और शनिवार, तो ये और भी ज़्यादा डेंजरस बता रहा है पच्चीस छब्बीस से। तो जो खतरे की स्थिति बनी हुई है वो तो अब अब और ज़्यादा डेंजरस होने वाली है। इसके साथ ही 28 फरवरी और 1 मार्च को छह ग्रहों का समागम हो रहा है मकर राशि में। तो जब इतने सारे ग्रह एक साथ इकट्ठे होते हैं तो हम वो भी अच्छा नहीं माना जाता। तो जो छह ग्रह हो रहे हैं, शनि वहाँ पे, शनि और बुध मकर राशि में हैं, वहाँ पे उसके साथ ही चंद्र और शुक्र भी की भी एंट्री होगी और राहु का भी वहाँ पे एस्पेक्ट आ रहा है। तो इस तरह से ये पांच ग्रह तो हो ही रहे हैं वहाँ पे। तो ये बहुत डेंजरस स्थिति बता रहा है। इसके साथ ही अगर अब हम, अभी हम देखें तो अभी गोचर में बृहस्पति और सूर्य कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं और कुंभ राशि एग्जैक्टली राहु जो है वो अभी वृषभ में है और केतु वृश्चिक राशि में है, तो इनके एग्जैक्टली बीच में है। तो ये एक तरह का बंधन योग का निर्माण हो रहा है जो कि बृहस्पति और सूर्य को जो बेनिफिट्स हैं, जो हेल्प कर सकती है बाकी देश इस परिस्थिति में, वो हेल्प नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो बहुत ही हेल्पलेस खुद महसूस कर रहे हैं, कंस्ट्रेन महसूस कर रहे हैं। तो इस स्थिति में कोई बहुत ज़्यादा सहायता शायद अनफॉर्चुनेटली यूक्रेन को मिलने वाली नहीं है, ऐसा मुझे दिख रहा है। तो यही हो रहा है, जो अंगारक योग की स्थिति बन रही है मकर राशि में, बन चुकी है ऑलरेडी, और इसके साथ ही बाकी के जो गोचर जैसे मैंने बताए, ये स्थिति बिल्कुल ठीक नहीं है और इस चीज़ का अंदेशा काफ़ी समय से था मुझे।